Hello friends, I am from ZEEL Digital and आज के वीडियो में देखेंगे Canon mirrorless E O S R ten का वाईफाई और Bluetooth connection with smartphone. Video start करने से पहले मैं बता दूं कि जो मैंने कैमरा सेट किया है, ऊपर शूट कर रहा हूं, वो कैमरे को भी मैंने स्मार्टफोन से कनेक्ट करके रखा है। ये सेटिंग आप भी आपके Canon E O S R ten में कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ से आपको कैमरे को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद ध्यान रहे मेरा कैमरा भी मैनुअल मोड पे है। ऑन करने के बाद आपको मेनू बटन प्रेस करना है। जैसे ही मेन्यू बटन प्रेस करते हो तो कुछ इस तरीके का आपको डिस्प्ले शो होगा, जहाँ पे आपको सीधे ही चले जाना है वाईफाई सेटिंग्स पे। टच से भी जा सकते हो क्योंकि टच ऑपरेटेड कैमरा है। वाईफाई सेटिंग्स में जाने के बाद फर्स्ट ऑप्शन है wifi Bluetooth connection, then aeroplane mode, then wifi setting, then Bluetooth settings. WiFi और ब्लूटूथ दोनों ही सेटिंग्स को आपको इनेबल कर देना है। सबसे पहले अगर आपने आगे ट्राई किया है इसको कनेक्ट करने का तो यहाँ से रीसेट कम्युनिकेशन सेटिंग कर दीजिए ताकि पहले जैसा सेटिंग्स हो जाए। Then Bluetooth setting और वाईफाई सेटिंग को इनेबल कर देना है, इनेबल। उसके बाद जाना है वाईफाई और ब्लूटूथ कनेक्शन। उसमें जाते ही आपको अलग अलग पांच ऑप्शन मिलते हैं, connect to smartphone, connect with your P C और laptop, connect with your WiFi printer, upload images in Canon cloud, then connect via wireless remote control. तो अभी अपने जाएंगे कनेक्ट टू स्मार्टफोन। इसके ऊपर क्लिक करते ही आपको मिलता है add a device to connect. यहाँ पे तीन ऑप्शन आएंगे, do not display, Android और आईओएस। सपोज कि आपके पास एंड्रॉयड है तो इसके ऊपर क्लिक करते हो तो आपको एक क्यू आर कोड मिलेगा जिसको स्कैन करते ही आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो अपने स्मार्टफोन में, या तो फिर आपके स्मार्टफोन में ऑलरेडी एप्लीकेशन डाउनलोड करके रखिए तो do not display भी कर सकते हो। ये करने के बाद दो ऑप्शन मिलते हैं यहाँ पे अपने को, पेयर वाया ब्लूटूथ और कनेक्ट वाया वाईफाई। यहाँ पे अपने पेयर वाया ब्लूटूथ करेंगे। इसका दोस्तों एक खास रीज़न है कि यहाँ से इन फ्यूचर कैमरा आपका, यानी एक बार ही कनेक्ट कर लेते इसको, इसके बाद आपका कैमरा यहाँ से ऑफ भी रहा तो कैमरे को वेकअप करके आप डायरेक्टली वीडियोस और फोटो आपके स्मार्टफोन में ले सकते हो। तो यहाँ से अपने करेंगे pair via Bluetooth, right. Pair via Bluetooth करते ही ये जो अपने बात हुई वही चीज़ लिखिए, ओके कर दीजिए। लास्ट में आएगा pairing, pairing in progress. Then आपके स्मार्टफोन में एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है Canon camera connect. इसको ओपन कर लीजिए। जैसे मैं ओपन करता हूं तो ऑटोमेटिकली अपना जो Canon E O S R ten model है उसका एक पॉपअप मैसेज आ गया, उसको सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए।
और यहाँ से पेयर कर दीजिए। पेयर करते ही आपको आपके कैमरे में एक ऑप्शन दिया जाता है, यहाँ पे ओके कर दो। दोस्तों अभी कैमरा स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पे इंपोर्ट इमेज और शूट दोनों ऑप्शन कलर में आ गए। अगर कनेक्ट नहीं रहता है तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखता है आपको, और अगर ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट रहा तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखता है। तो जैसे मैंने बताया कि फर्स्ट टाइम अपने जो ब्लूटूथ से सेटिंग करेंगे उसकी वजह से आप अभी कैमरा ऑफ भी कर देते हो, तो अभी आप कैमरे को वेकअप कर सकते हो, इसलिए अपने ब्लूटूथ के साथ कनेक्ट किया। और इंपोर्ट इमेज के ऊपर या तो फिर शूट के ऊपर क्लिक करते ही आपको वाईफाई कनेक्शन करना है। वाईफाई कनेक्शन में ना तो आपको पासवर्ड डालना है ना तो कोई प्रोसेस करनी है, सिंपली इसमें जॉइंट का ऑप्शन आता है, उसके ऊपर क्लिक करते ही आपका कैमरा वाईफाई से डायरेक्टली स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट हो जाएगा और इजीली आप इसकी डिस्प्ले भी ऑपरेट कर पाओगे, जैसे मैं अभी कर रहा हूँ ऐसे, राइट। तो इजीली आप ऑपरेट भी कर पाओगे और आपके जितने भी वीडियोस या तो फिर फोटो स्मार्टफोन में लेने हो डायरेक्टली इजीली ले पाओगे विदाउट एनी कनेक्शन। ओके, तो यहाँ पे अपना डिस्प्ले ओपन हो चुका है इम, इमेज वन कैमरा। तो जितने भी इमेजेस या वीडियो मेरे कैमरे में वो यहाँ पे शो करेगी। Wow, so beautiful. Okay, तो एक पिक्चर है जिसको अपने इंपोर्ट करते हैं, यहाँ से इंपोर्ट करते ही आपका ये इमेज डायरेक्टली गैलरी में चला जाएगा। और मल्टीपल इमेजेस भी आपको अगर सिलेक्ट करके डाउनलोड करनी है तो यहाँ पे सिलेक्ट का ऑप्शन है, सिंपली सिलेक्ट करके जितने भी इमेजेस आपको चाहिए वो सिलेक्ट कर लो और यहाँ से इंपोर्ट कर दो। दूसरा मजे का ऑप्शन है शूट, राइट। तो इसके ऊपर क्लिक करते ही आपको कैमरे की लाइव डिस्प्ले यहाँ पे मिल जाती है, देख सकते हो आप लाइव डिस्प्ले इसकी। और यहाँ से मैं इमेज क्लिक करता हूँ तो डायरेक्टली इसमें भी शो होती है, अदरवाइज मेरे को कैमरे को टच नहीं करना है। कैमरे को अपने साइड कर दे थोड़ा। ओके, अभी कैमरे को अपने टच नहीं करना है और यहाँ से टच ऑपरेट करके भी अपने को इमेज क्लिक करनी है तो इजीली क्लिक हो जाएगी, प्रॉपर इमेज। ओके, और यहाँ से आपको वीडियो मोड पे जाना है तो वीडियो मोड पे जा सकते हो, फोटो लेनी है फोटो मोड पे जा सकते हो। और दूसरा एक ऑप्शन है फंक्शंस में जाओ, one two and three auto transfer का जो ऑप्शन है इसको ऑन कर दो यहाँ से। तो फ्रेंड्स अभी क्या हुआ कि मैंने ऑटो ट्रांसफ़र ऑन कर दिया है, इसकी वजह से कोई भी फोटो मैं क्लिक कर रहा हूँ, सपोज एक फोटो क्लिक की, आप देख सकते हो डायरेक्टली वो इमेज इंपोर्ट हो रही है आपके स्मार्टफोन में। यानी मेरे को अभी इंपोर्ट करना भी ज़रूरी नहीं है, जैसे ही मैं फोटो क्लिक करता हूँ डायरेक्ट ऑटोमेटिकली आपकी इमेज इंपोर्ट हो जाएगी आपके स्मार्टफोन में। होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thank you for watching, have a nice day.